नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे जिस बिंदुओं पर, जिस धाराओं पर सूचना आयोग काम करता है, उस बिंदुओं पर भी ससमय सूचना आयोग के पीआईओ भी सूचना नहीं दे पा रहे हैं। किसी भी सूचना देने के लिए RTI Act के तहत 30 दिनों का प्रावधान है। आप लोग देखें, मैंने सूचना आयोग, सूचना भवन पटना, बिहार राज्य सूचना आयोग में एक माँ के नाम से rti लगवाया था, जिसमें मैंने तीन बिंदुओं पर सूचना की मांग की थी, लेकिन सूचना आयोग भी 30 दिनों के अंदर इस बिंदुओं पर कोई भी सूचना नहीं देना चाहते हैं। चलिए, इस चैनल को अब तक जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे RTI Act के तहत भ्रष्टाचार के खिलाफ या अन्य तरीके से भ्रष्टाचार के खिलाफ आप लोग भी किस तरह अपने अधिकार का प्रयोग कर लड़ सकते हैं। तो मैंने सूचना आयोग, बिहार राज्य सूचना आयोग में 12 सितंबर 2022 को आप लोग देख रहे हैं, रिसीविंग में मोहर और दस्तखत सहित है। एक माह के नाम से rti तीन मुख्य धाराओं से संबंधित जानकारी के लिए लगवाया था, लेकिन आज हमारा 18 सितंबर तीन एक माह से छः दिन अधिक हो चुका है, लेकिन इससे संबंधित कोई भी सूचना सूचना आयोग भी नहीं देना चाह रहे हैं। आप लोग देखें, मैंने तीन बिंदुओं पर किस प्रकार सूचना मांगने का प्रयास किया, जिसमें सूचना आयोग भी सूचना नहीं देना चाहते हैं। मैं RTI Act 2005 से संबंधित निम्नलिखित जानकारी चाहती हूँ। पहला, धारा 20(1 के तहत किस किस स्थिति में दोषी पीआईओ पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी संपूर्ण जानकारी चाहती हूँ। दूसरा, धारा 20(2 के तहत किस किस स्थिति में दोषी पीआईओ पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी भी संपूर्ण जानकारी चाहती हूँ। तीसरा, यदि पीआईओ द्वारा सूचना देने में विलंब के कारण आवेदक को क्षति होती है तो इसके लिए आवेदक को धारा उन्नीस आठ बी के तहत आवेदन देने के लिए आवेदक को कहां और किस मापदंड के आधार पर आवेदन देना होता है, इसकी जानकारी भी उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। यह RTI Act 2005 की तीन मुख्य धाराएँ हैं जिस पर सूचना आयोग भी काम करते हैं और इस धारा के प्रयोग करके ही पीआईओ दोषी लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी पर कार्रवाई किया जाता है। लेकिन इस धाराओं से संबंधित जानकारी भी बिहार राज्य सूचना आयोग के पीआईओ नहीं देना चाहते हैं। इसका क्या कारण है, आप लोग अच्छी तरह समझ रहे होंगे मैं क्या कहने चाह रहा हूँ। इसलिए आप लोग भी सूचना आयोग में भी आरटीआई लगाकर सूचना आयोग में हो रही कमियों को उजागर करें और इसे अपने सरकार, अपने सक्षम प्राधिकार के समक्ष लाने का प्रयास करें, जिससे सूचना आयोग भी ससमय सही से सूचना प्रदान करे और दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर कार्रवाई करे। यह हम जनता ही, आम जनता ही इसका प्रयोग कर सूचना आयोग में हो रहे गड़बड़ी को भी ठीक करवा सकते हैं और इसकी जानकारी हर किसी को देने से इसे इतना शेयर करें कि हर कोई इसका प्रयोग करके अच्छी तरह अपना अधिकार का प्रयोग करे और अपने राज्य के गवर्नर को भी इसकी सूचना अवश्य दें कि हमारा सूचना आयोग भी सूचना अधिकार अधिनियम 2005 का ही पालन नहीं कर पा रहा है। जय हिंद।